आइरिस हाइम को उम्मीद थी कि उनका बेटा योताम घर वापस लौटेगा। वो हमास के बंधकों में से एक था। योताम एक हैवी मेटल ड्रमर थे। वो बीते महीने बचकर निकलने ही वाले थे। दो अन्य बंधकों के साथ वो हमास के चंगुल से भाग निकले थे। उन्होंने एसओएस और हेल्प थ्री हॉस्टेजेस यानी तीन बंधकों की मदद करें जैसे संकेत लिखकर एक सफ़ेद झंडा लहराया। लेकिन इसराइली सैनिकों को ये हमास की चाल लगी और उन्होंने उनको गोली मार दी। आइरिस के दिमाग में साफ है कि वो किसे दोषी मानती हैं।
Is, uh, is in charge of all of this.
सात अक्टूबर के भयानक दिन जो कुछ हुआ वो हमास ने किया और अब जिन लोगों और सैनिकों को मारा जा रहा है उसके लिए सिर्फ हमास जिम्मेदार है।
Soldiers that are killed now, it's just the Hamas fault.
योताम की मौत के कुछ दिन बाद आइरिस की मां ने एक संदेश जारी कर कहा कि वो अपने बेटे पर गोली चलाने वाले इसराइली सैनिकों को दोषी नहीं मानती। ये आपके लिए ज़रूरी क्यों था? आप उन्हें क्या संदेश देना चाहती थी?
These soldiers, they also have families,
उन सैनिकों के भी परिवार हैं और माएँ हैं, मुझे उनकी भी चिंता थी।
and I was worried for them also.
योताम ने ये वीडियो सात अक्टूबर के दिन बनाया था। उन्होंने कहा कि किबुत्स में आतंकवादी घुस आए हैं। उन्होंने लोगों को मारा, जलाया और अगवा कर लिया। हम आइरिस से नवंबर में भी मिले थे, जब वो लंदन में बेटे की रिहाई के लिए अभियान चला रही थी। क्या आपको अब भी उम्मीद है कि अपने बेटों को जिंदा देखेंगी?
Must hope.
बिल्कुल देखूँगी।
करीब 130 लोग अब भी बंधक हैं। सोमवार रात हमास ने एक वीडियो जारी किया था, जिसमें बीच में दिख रही बंधक नोआ अर्गमानी से बुलवाया गया कि उनके दो साथी बंधकों योसी शराबी और इताय स्विरिस्की की मौत हो गई है।
They have a, like a psychological
उन्हें दिमागी तौर पर डराना अच्छा लगता है। वो चाहते हैं कि लोग हर समय डरे रहें और ये हमें कमज़ोर करने का उनका तरीका है।
to make us weak,
योताम के अंतिम संस्कार में एक ड्रम किट। उनके परिवार के सरनेम का मतलब है जिंदगी। आइरिस मानती हैं कि उनके बेटे इसे मायने देंगे।
keeping the human spirit with
हमास की कैद जैसी अंधेरी जगह में भी उच्च मानवीय भावना रखते हुए योताम ने अपनी ज़िंदगी एक आज़ाद व्यक्ति की तरह ख़त्म की।
like a free person.